हेलो दोस्तों, Learn_with_Technology चैनल में स्वागत है आप सभी का। उम्मीद करता हूं कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे एक बड़ी नोटिफिकेशन के बारे में जो कि Himachal Pradesh Public Service Commission ने जारी की है। तो दोस्तों, जो काफ़ी लंबे समय से अपने RESULT के लिए इंतज़ार कर रहे थे, तो अभी उनका इंतज़ार जो है वो ख़त्म हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, जो आपका सेट का एग्ज़ाम हुआ था स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट का, तो उसका जो यहाँ पे RESULT है वो कमीशन ने जो है डिक्लेयर कर दिया है। इसका यहाँ पे हम बात करें तो जो रिटन एग्ज़ाम हुआ था वो हुआ था 22 नवंबर 2020 में, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे जो है कमीशन ने इसका RESULT जो डिक्लेयर कर दिया है। अगर आपने भी इस पोस्ट के लिए अप्लाई किया था तो आप अपने रोल नंबर यहाँ से चेक कर सकते हैं। दोस्तों, फर्स्ट पे जो आपका इंग्लिश का है, इसमें अपने यहाँ पे आप रोल नंबर चेक कर सकते हैं। इसमें 45 कैंडिडेट जो हैं पास हुए हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे केमिकल साइंस, साइंस का है, ठीक है, आप यहाँ से देख सकते हैं अपने रोल नंबर। इसमें 58 कैंडिडेट जो हैं वो पास हुए हैं। और लाइफ साइंसेज में जो है यहाँ पे टोटल जो पास हुए हैं कैंडिडेट वो हैं 102। हिंदी में बात करें तो हिंदी में जो है 53 कैंडिडेट पास हुए हैं। और जियोग्राफी की बात करें तो 14 कैंडिडेट हैं, सोशलॉजी में 15 हैं। और म्यूज़िक की बात करें तो 11 कैंडिडेट पास हुए हैं। आगे हम फिजिकल साइंस की बात, फिजिकल एजुकेशन की बात करें तो 6 कैंडिडेट को सिलेक्ट किया गया है। और इकोनॉमिक्स की बात करें तो इसमें जो है टोटल 31 कैंडिडेट जो है सिलेक्ट हुए हैं। और पॉलिटिकल साइंस की बात करें तो इसमें जो है 80 कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं। और आगे हम कॉमर्स की बात करें तो इसमें जो टोटल कैंडिडेट्स रहने वाले वो 84 हैं, ठीक है, 84 कैंडिडेट। और यहाँ पे मैथमेटिकल साइंस की बात करें तो 30 कैंडिडेट हैं। आगे हम संस्कृत की बात करें तो तीस, इकतीस कैंडिडेट हैं। और हिस्ट्री की बात करें तो हिस्ट्री में जो है 46 कैंडिडेट रहने वाले हैं, ठीक है। आगे हम फिजिकल साइंस की बात करें तो इसमें जो है 30 कैंडिडेट रहने वाले हैं। और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें तो इसमें जो है 8 कैंडिडेट रहने वाले हैं, ठीक है। आगे हम कंप्यूटर साइंस एंड एप्लीकेशन की बात करें तो 24 कैंडिडेट जो हैं पास हुए हैं। और आपका जो tourism management and administrator, administration है उसमें जो है 10 कैंडिडेट पास हुए हैं। और मास कम्युनिकेशन एंड जर्नलिज्म में यहाँ पे 9 कैंडिडेट जो हैं पास हुए हैं, ठीक है। आगे हम फिलोसफी की बात करें तो 3 कैंडिडेट जो हैं पास हुए हैं। और साइकोलॉजी में यहाँ पे 6 कैंडिडेट पास हुए हैं। और एजुकेशन की बात करें तो 24 कैंडिडेट पास हुए हैं। दोस्तों, जो लोग यहाँ पे पास हुए हैं, क्वालिफाइड हुए हैं, उन्हें जो है अपना ऑनलाइन रिक्रूटमेंट एप्लीकेशन और सेल्फ अटेस्टेड कॉपी जो है आपकी जितनी भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, चाहे वो मैट्रिक की हो या कंसोलिडेटेड डीएमसी हो आपकी, ठीक है, और जो भी आपकी क्वालिफिकेशन थी विद आपकी पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री, तो वो जो है इन्होंने सबमिट करने को कहा गया है, ठीक है। दोस्तों, ये आप RESULT जो है यहाँ ऑफिशियल वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की बड़ी अपडेट। आप जो है अपना रोल नंबर चेकआउट कर सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट से। RESULT SET का RESULT जो है डिक्लेयर कर दिया। तो दोस्तों ये थी आज की बड़ी अपडेट। I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट अपडेट, किसी बड़ी अपडेट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।